बिस्मिल्लाहिर्रहमान रहीम, असलाम लेकिन स्टूरेंट्स, हम बालो जी नाइन्थ क्लास का चैप्टर नमबर 6 इंजाइम्स पाढ़ रहे हैं, इसके प्रीविएस टॉपिक में हमने देखा था कि मैटाबुलिजम क्या होता है, कैटाबुलिजम, एनाबुलिजम, एक्टि 1878 में एक जर्मन फिजियोलोजिस्ट है, विलहलम क्योंने, इन्होंने सबसे पहले 1878 में इस टेम को इस्तमाल किया था, और इंजाइम्स की जो basic definition आज हमारे पास है, या इसकी जो basic characteristic है, वो है कि इंजाइम्स आर globular proteins, ये goal proteins के बने होते हैं, इंजाइम्स आर mostly proteins, like all proteins, they are made up of long linear chains of amino acids, ये जो हैं, आपको पता है, जितने भी proteins हैं, वो amino acids से मिलके बने हुए हैं, इसी तरह से ये भी जो हैं, ये लंबी chains है amino acids की जिन से मिलके बने हैं, वो chains क्या करती हैं, वो fold होके three dimensional structures बनाती हैं, और वो ही enzymes होते हैं, आगे उसने इसको बताया है, they are made up of long linear chains of amino acids that fold to produce a three dimensional structure, एक चीज़ मैं आपको बताया देता हूँ कि वो word science में अमूमी तोर पे जिसके end के आपर A's आ रहा है, suffix A's, A-S-E-A's, वो अमूमी तोर पे enzymes हैं, इससे पहले जिन words के end पे enzyme आता था, suffix enzyme, Z-Y-M-E, वो भी enzyme समझे जाते थे, almost all enzymes are protein, जिसकी पहली हम characteristics पढ़ेंगे, व हो है, वो ऐसा enzyme है, जो के RNA का बना हुआ है, यह आपने याद रखना है, उसने almost का word इस्तमाल किया है, तो इसलिए एक enzyme ऐसा भी है, जो के protein से नहीं मिलके बना, वो RNA से मिलके बना है, ribozyme, और उसके end पे भी enzyme आ रहा है, otherwise जितने भी enzymes आफ़ जातार देखेंगे, उनके end के पर A's आएगा, जैसे cellulase, xylanase, protease, etc. तो अब हम इसकी characteristics के उपर आते हैं, कि इनती क्या खसूसियात है enzymes की, तो पहली उसने जैसे कि मैंने पहले बताई है, कि almost all enzymes are proteins, यह तुमाम के तुमाम जो हैं, वो protein से मिलके बने होते हैं, मास वाय चांद के जिनमें से एक ribozyme है, enzymes are very specific for the type of reaction and nature of substrate, जो substrate है, जैसे कि अगर glucose है, तो उसके लिए उसका मकसूस enzyme होगा, protein है, तो उसके लिए उसका मकसूस enzyme होगा, protein के लिए enzyme protease है, glucose कार्भो हाइडरेट है, उसके लिए amylase enzyme हो सकता है, कोई और enzyme हो सकता है, तो यह बहुत ज़दा specific होते हैं, हर किसी molecule के लिए उस का मकसूस enzyme होता है, वो उसी के उपर काम करता है, थर्ड जो इसकी characteristics है, वो बता रहा है कि only a small portion of enzyme is directly involved in catalysis, which is called active site, इसका एक मकसूस हिस्सा, छोटा सा हिस्सा जो है, वो ही जो है working में हिस्सा लेता है, उस हिस्से को हम active site बोलते हैं, next जो हमारे पास इसा character है, वो है enzyme production can be enhanced or diminished by a cell according to needs, हमारे जिसम की, for example, अगर हम अपनी body की बात करें, तो हमारी जुरूरत के मताबिक, हमारे, जैसे के हम खाना खाते हैं, तो हमारे stomach में enzymes की production भड़ती है, जब हमारा खाना हजम हो जाता है, तो उनकी production less हो जाती है, जो stomach की walls होती है, वो enzymes की production को less करती है, तो यही बात उ enhance, increase भी किया जा सकता है, और diminished, खतम भी किया जा सकता है, enzymes की production को cells के अंदर, some enzymes require non-protein molecules, कुछ enzymes को अपने साथ, proteins के इलावा भी वो molecules को लेके चलते हैं, जिनको हम co-factor बोलते हैं, और co-factor किया गए, उसमें दो टाइप बताएंगे, और organic भी हो सकते हैं, और inorganic भी नाम से जासे के जाहिर है, organic चीज़ें आपको पता है, जिनमें carbon और hydrogen होता है, वो organic होती है, तो organic co-factor में हमार पर flavin है, heme है, inorganic में कोई भी metal बगएरा जो है, वो भी हो सकता है, तो organic factor को अगर आप लेके आगे चलते हैं, तो इसकी आगे फर्दर दो टाइप्स हैं, prosthetic group और co-enzy enzymes, तो prosthetic group क्या है, organic co-factors are tightly bound to enzymes, वो co-factor जो के बहुत tightly enzyme के साथ जुड़के काम करें, वो prosthetic group में, और co-enzymes में, जो के loosely, तो यह एक ही point है, जिसका इसमें फर्रक है, जिसके loosely bound हो enzyme साथ, वो co-enzyme है, इसकी मिसाल यहाँ भी हमने लिख दी है, riboflavin, folic acid and thiamine, next factor पर जलते है हम enzymes can work together creating metabolic pathways, in this process one enzyme take the product of the other as substrate, इसको मैं आपको इससे समझाँगा, कि for example, हम कपड़े की industry की मिसाल लेते हैं, तो वहाँ पे कपड़े का जब थान आता है, तो उसको उसकी कटाई के लिए, कपड़े को काटने के लिए, एक team अलग से होती है, उसको सीने के लिए अलग से होती है, तो एक team जो है, जिसने कटाई करनी है, वो सिरफ उसको काटेगी, उसकी जो product होगी, जो कटा वा कपड़ा होगा, उसको दूसरी team सीएगी, बिल्कुल ऐसे ही, sometime enzymes जो है, वो दूसरे की product पे काम करते हैं, तो उनकी product जो है, वो उसके लिए substrate होगी, फिर जो उसकी product होगी वो next वाले के लिए substrate कहलाएगी, तो यह बहुत एहम point है, next and the last point is, most enzymes rates as million of time faster than those of comparable to uncatalyzed reactions, वो reactions जिसमें enzymes होते हैं, sometimes वो लाखों गुना तक तेज हो सकते हैं, millions, लाखों गुना तक वो तेज हो सकते हैं, उन reactions के निसमें enzymes नहीं होते हैं, एक ही reaction है, उसको आप enzyme के साथ, और enzyme के बगैर अगर करवा के देखेंगे, तो जिसमें enzymes मुझूद हैं, उसकी speed बहुत ज्यादा होगी, यही वज़ा है कि last lecture में हमने इनको biocatalyst भी कहा था, क्योंकि यह process के तेज करते हैं, next topic is uses of enzymes, छोटा सा topic है, very important topic है, कि body से बाहिर, जानदारों की body से बाहिर, plants, animals की हम इसको क हैं, simple sugars में, और हम breads बनाते हैं, buns बनाते हैं, तो कार्बो हाइडरेट पर जो enzyme act करता है, उसको कार्बो हाइडरेज भी बोलते हैं, उसे amylase भी बोलते हैं, यह आपने याद रखना है, इसी तरह से brewing industry आ जाएं, शराब साजी की सनद, जिसमें मश्रूबात बनते हैं, उसम हम fermentation कराते हैं, yeast के साथ, और फिर product त्यार होती है, जितनी हमारी beverages हैं, वो ऐसे ही बनते हैं, तो इस industry में भी amylase carbohydrates के लिए use होगा, starch के लिए, और proteins के लिए protease enzymes भी use होता है, तो आप इसको example में लिख सकते हैं, next one is paper industry, paper industry में आपको पता है, हम लकडी इस्तमाल करते हैं, लकडी का गड़ा पंजब कम करना है, इसके लिए भी मुमी तोर पे amylase enzyme है, carbohydrates है, जाइलानेस, जो जाइलम को तोड़ता है, वो वला enzyme भी इसमें होता है, तो हम उस लकडी की जो गोदा है, उसकी thickness को, उसकी viscosity को कम करते हैं, और उससे फिर हम कागस तिहार करते हैं, so the last one is biological deter detergents, हमारे कपड़ों पर, बरतनों पर दाग धबे लग जाएं, तो उनके लिए जो हम soaps या detergents या डिटरजेंट्स यूज़ करते हैं, उनके अंदर भी आजकल enzymes मुझूद हैं, for example, कहता है, removal of protein stains from the clothes, कपड़ों के उपर अगर हमारे खाना खाते होगे दाग लग जाएं, तो उसके अंदर भी जो साबुन या सर्फ हम यूज़ करते हैं, protein enzymes मुझूद होते हैं, amylase enzyme जो है, dish washing के लिए, जो के हम खाना खाते हुए घी वगरा के जो धबे होते हैं बरतनों के उपर, वो उनको साफ करने के लिए amylase enzyme जो है, वो starch को भी raise करता है, खतम करता है, इस त topic जो है, वो अपने next lecture में देखेंगे, hope so आपको समझाई होगी, thank you, assalamualaikum